जी स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं भैया अपनी vocab, vocab कर रहे हैं हम black book से, पूरी black book छाप देंगे हम, ठीक है भैया। ये हमारी black book है, लिंक डिस्क्रिप्शन में बुक का, जिसको लेनी हो परचेज करनी हो लिंक में जाके परचेज कर सकता है भैया। और ये ट्रिक्स के साथ आपको vocab करवाई जाएगी। इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखना भाई। सिनोनिम्स कर रहे हैं हम, एक से तीस, आज तीस ही करेंगे हम, ठीक है भाई। सबसे पहले भाई आप इस चैनल को सब्सक्राइब क्यों करो ये बताता हूँ पहले भाई। यहाँ पे है ना नोट्स मिलते हैं आपको मैथ और इंग्लिश के, ठीक है, जो मैंने अपने हाथ से लिखे हुए हैं। और भाई पैंतीस लाख बच्चे पेपर देते हैं, एक बार है ना जाके देख लेना, ऐसे नोट्स किसी ने नहीं बना रखे, ये सारी जितने भी सब्सक्राइबर हैं ना वो सब कहते हैं भाई मेरे को, ठीक है भैया। और भाई डेली टारगेट की वीडियो आती है कि कल आपको क्या करना है, कल क्या क्या नहीं करना, वो सारी चीज़ें। उसके बाद भाई डेली vocab आएगी अब ट्रिक्स के साथ, ठीक है, पूरी black book रगड़वा दूंगा मैं। और भाई अपना चैनल ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, ठीक है। नोट्स बढ़िया नोट्स, ठीक है, जीके की पीडीएफ मिल जाएगी आपको, पच्चीस हज़ार पीडीएफ के एमसीक्यू प्रीवियस के आरआरबी और cgl के, ठीक है भाई। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, पहला जो vocab सिनोनिम है black book के अंदर वो एब्रीविएट। एब्रीविएट का मतलब होता है संक्षिप्त करना या छोटा करना। अब इसकी ट्रिक सुन लो। अब रवि एट, ठीक है भैया, इसको हम कैसे याद करेंगे? अब रवि एट करके मतलब खा के समोसे को छोटा करेगा, तो एब्रीवेट का क्या मतलब हो गया? छोटा करना, संक्षिप्त करना। इसका सिनोनिम होता है शॉर्टन, ठीक है, छोटा करना। तो भाई शॉर्टन को कैसे याद करना है भाई? शॉर्टन का सबको पता है भाई, छोटा छोटा करना इतना हार्ड है नहीं, सबको पता होता है, ठीक है। तो इसका कोई मैंने ट्रिक बनाई नहीं। अब बात आती है दूसरा, एब्डिकेट, त्याग देना, ठीक है। एब्डिकेट का मतलब होता है त्याग देना। इसकी ट्रिक सुन लो। अब बड़ी कैट, ठीक है, तो इसको कैसे याद करेंगे? अब बड़ी कैट ने चूहों को खाना छोड़ दिया, त्याग दिया। बूढ़ी हो गई होगी, पर क्या पता यार, उसकी खुद की मर्जी है भाई, हम थोड़ी कर सकते हैं उसका, ठीक है। तो भाई उसने चूहों को खाना त्याग दिया। अब इसका सिनोनिम होता है अबेंडन। अबेंडन, अब इसको अबेंडन को कैसे याद करेंगे? तो अबेंडन की ट्रिक बता देता हूँ भाई। अब प्लस बंधन, मतलब बैंडन का मतलब हमने कर लिया बंधन, अब बंधन, तो इसको याद कैसे करेंगे? अब मैंने सारे बंधन त्याग दिए, क्योंकि भाई हमें वो धोखा मिला है हर जगह से, भैया हर जगह से धोखा मिला है मेरे को, तो हमने वो सारे बंधन ही त्याग दिए, ठीक है भैया। तो अगला देखते हैं अब अबेटर, अपराध में सहयोगी। अबेटर का मतलब होता है अपराध में सहयोगी। इसकी ट्रिक हमने क्या बनाई कि अब बैट, बैट मतलब होता है शर्त, और मतलब और, ठीक है, हम इसको तोड़ दिया पार्ट्स में इस वर्ड को, तो हम इसको अब कैसे याद करेंगे? अब शर्त और लगा ले और अपराध में मेरा सहयोगी बन जा, ठीक है भाई। कोई कोई शर्त लगा मेरे से गलत काम करने की कि तू कर सकता है कि नहीं कर सकता, और फिर है ना मैं तो अपराधी हुई और मेरा सहयोगी और बन जा, तू मेरे साथ और हो जा, ठीक है। इसका सिनोनिम होता है अकम्प्लिस, ठीक है। अब इसको अकम्प्लिस को कैसे याद करेंगे वो सुन लो।
ट्रिक मैंने क्या बनाई, अकम्प्लिस में से ओम निकाला मैंने, फिर पुलिस, आखिर में पुलिस है ना, तो उसको हमने बनाया पुलिस, ठीक है। अब इसको याद कैसे करेंगे, पुलिस में ओम का काम अपराधी के सहयोगियों को पकड़ना है, ठीक है। पुलिस में होगा कोई ओम, कोई ऑफिसर होगा, कोई भी होगा, ठीक है, हवलदार होगा भैया, कांस्टेबल होगा, तो उसका काम क्या है, अपराधी के सहयोगियों को पकड़ना है। भाई वो अपराधी को नहीं पकड़ता, अपराधी को तो बड़े ऑफिसर पकड़ते हैं, लेकिन वो भैया उसके सहयोगियों को पकड़ता है, ठीक है। तो अकॉम्प्लिस का मतलब हो गया अपराध में सहयोगी, यही सिनोनिम है इसका। अब चौथा एबिलिटी। एबिलिटी का मतलब होता है योग्यता, सबको पता है भाई। इसका सिनोनिम कैपेसिटी, मैंने इसकी ट्रिक बनाई नहीं भाई, सबको ये नॉर्मल सा वर्ड है, ठीक है, सिनोनिम होता है इसका कैपेसिटी, ठीक है भाई। अब आ जाओ पांचवा, एब्लेज, जलता हुआ उत्तेजित। एब्लेज का मतलब होता है जलता हुआ या उत्तेजित। इसकी ट्रिक क्या बनाई मैंने, अब प्लस आखिर का जो ब्लेज है ना उसको बना दिया ब्लेजर, ठीक है। अब इसकी ट्रिक सुन लो। अब ब्लेजर में ये जलती हुई सिगरेट किसने डाली भाई, मेरे ब्लेजर में, मैं भाई मैं नया लेके आया था यार, ठीक है, और मेरे ब्लेजर के अंदर किसी ने जलती हुई सिगरेट डाल दी, तो इसका मतलब होता है ब्ले, एब्लेज का मतलब होता है जलता हुआ। वैसे मैंने और कुछ बनाया था पर वो यार वो मैं यूट्यूब पे बोल नहीं सकता, ठीक है भैया, तुम्हारा भैया का दिमाग बहुत चलता है भैया। तो सिनोनिम, इसका सिनोनिम होता है फ्यूरियस, ठीक है, एब्लेज का सिनोनिम होता है फ्यूरियस। अब फ्यूरियस को कैसे याद करेंगे, इसकी ट्रिक बनाई मैंने, फ्यूरियस के अंदर फ्यूरी, ठीक है, फ्यूरियर है ना, तो मैड मैक्स फ्यूरी रोड मेरे हिसाब से सबने देखी होगी ये, ये हॉलीवुड की मूवी है। तो मैड मैक्स फ्यूरी फिल्म में सब जलता हुआ दिखाया गया है, ठीक है, मतलब उसके अंदर कभी बम फट रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। तो फ्यूरियस का मतलब क्या होता है, जलता हुआ। अब आ जाओ आगे, ठीक है भैया। सिक्स देखो एब्ल्यूशन। एब्ल्यूशन का मतलब होता है स्नान करना, ठीक है, नहाना। तो इसकी हमने ट्रिक क्या बनाई, अब को हमने पकड़ा, फिर ल्यूशन को पकड़ा, ल्यूशन से बनाया हमने लोशन। अब इसकी ट्रिक सुनो, अब वह लोशन लगाकर स्नान करेगा, ठीक है भैया, वो बावली बूच है भैया, उसको कुछ पता नहीं है, ठीक है, तो पहले उसने लोशन लगाया शरीर के, फिर वह स्नान करेगा, क्योंकि वो पागल है भाई वो। तो एवोल्यूशन का मतलब होता है स्नान करना। इसका सिनोनिम सुन लो, वॉशिंग। वॉशिंग का मतलब आपको पता ही होगा भाई, नॉर्मल सा वर्ड है, इसका मैंने ट्रिक बनाई नहीं, ठीक है। सातवां जाओ एबनिगेशन। एबनिगेशन का मतलब होता है अस्वीकार। इसकी ट्रिक सुन लो, अब को पकड़ा, फिर एन ई जी ए, नेगा को पकड़ा, नेगा मतलब नेगेटिव, ठीक है। अब इसकी ट्रिक सुन लो, अब मैं नेगेटिव लोगों को अस्वीकार करूंगा, मतलब अपनी लाइफ में आने नहीं दूंगा, क्योंकि भाई मैं cgl की तैयारी कर रहा हूँ यार, आप भी कर रहे हो cgl की तैयारी, भाई नेगेटिव लोगों से दूर रहो, मैं हमेशा बोलता हूँ, ठीक है। तो एबनिगेशन का मतलब होता है अस्वीकार। इसका सिनोनिम सुन लो, डैनियल, ठीक है, डिनाई करना, डिनाई से बन गया डैनियल, ठीक है। डिनाई होता है ना कि I deny you, I deny your thoughts, ठीक है, तो ऐसे डैनियल हो गया, ठीक है, डिनाई से ही बना है, तो डैनियल का मतलब भी अस्वीकार होता है। आगे बात समझ में। आठवां सुन लो अब, अब नॉर्मल। अब नॉर्मल का मतलब होता है असामान्य। ये आसान सा है लेकिन फिर भी मैंने इसकी ट्रिक बनाई। ट्रिक क्या बनाई, अब प्लस नॉर्मल।
अब मैं नॉर्मल नहीं हूँ, मतलब असामान्य हूँ, क्योंकि मेरे पास मेरी खाली स्थान में कुछ भी भर लो, ठीक है, जो मर्जी आई वो भर लो भैया, खाली स्थान में मेरे पास मेरी <clears throat> समझ गया। अब इसका सिनोनिम बनाएंगे हम। सिनोनिम क्या होता ना, इसका सिनोनिम क्या होता है? अननेचुरल। अननेचुरल का पता ही होगा आपको भी, असामान्य जो मतलब प्राकृतिक ना हो, अप्राकृतिक हो, ठीक है। नाइन्थ देखो अब, अबोर्ड। अबोर्ड का मतलब होता है घर। अबोर्ड का मतलब होता है घर। इसकी हमने ट्रिक क्या बनाई, अब प्लस ओड हमने लिख दिया। ओड मतलब ओढ़ ले, समझ रहे हो, इसको मैंने हमने मतलब कनेक्ट कर दिया ओढ़ ले से, ठीक है। अब इसको कैसे याद करेंगे, अब घर जा और कुछ ओढ़ ले क्योंकि बाहर ठंड है, मतलब अब तू घर जा, अब ओढ़ का मतलब होता है घर, ठीक है, और कुछ ओढ़ ले, ठीक है, क्योंकि बाहर ठंड है, वो बाहर घूम रहा होगा, पागल है वो। सिनोनिम इसका क्या होता है? ड्वेलिंग। ड्वेलिंग का मतलब क्या होता है? घर। अब ड्वेलिंग को सुन लो कैसे याद करेंगे भाई। ट्रिक इसकी हमने क्या बनाई, डी, डी को हमने कनेक्ट किया दीदी से, वेल मतलब कुआ, ठीक है, दीदी पढ़ ले नहीं तो तेरा घर तेरे लिए कुआ बन जाएगा। भाई बात भी सही है, घर वाले है ना ताने मार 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 देंगे, समझ में आ गई, तो दीदी पढ़ ले, समझ में आ रही है, नहीं तो तेरा घर तेरे लिए कुआं बन जाएगा, ठीक है, तेरी कोई इज्जत नहीं करेगा भाई, शादी कर देंगे पहल झटाके में तेरे। टेंथ, अबोलिशन। अबोलिशन का मतलब होता है भैया समाप्त करना या उन्मूलन करना। उन्मूलन का मतलब होता है समाप्त करना। आगे बात समझ में। अब इसकी ट्रिक कैसे बनाएंगे, अब प्लस बोली, ठीक है, अब उसकी बोली से हमारा रिश्ता समाप्त हो चुका है। आगे बात समझ में, उसने मेरे को कुछ ऐसा बोला जिससे हमारा रिश्ता ख़त्म हो गया, ठीक है, फिर वो बोली क्यों यार, मेरे को समझ में ये नहीं आ रहा, पर फिर भी ठीक है, मैंने रिश्ता समाप्त कर दिया। आगे बात समझ में। तो अबोलिशन का मतलब होता है समाप्त करना, उन्मूलन करना। सिनोनिम सुन लो इसका, कैंसलेशन। कैंसलेशन तो सबको पता है, इसकी ट्रिक बनाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब एक टिप सुन लो, जिस भी वर्ड में बी ओ एल आई बोली आए, समझ जाना कि उसका मतलब समाप्त करना होता है। आगे बात समझ में, बी ओ एल आई जो बीच में लिख रहा है ना बोली, इसका मतलब किसी वर्ड में आ जाए तो इसका मतलब होता है समाप्त करना। अब आ जाओ अबोर्ट, ग्यारहवा। अबोर्ट का मतलब होता है बंद कर देना। इसकी ट्रिक सुन लो, अब प्लस औरत, ठीक है, औरत को हमने बना दिया औरत। अब इसको कैसे याद करेंगे, अब औरत की सुननी बंद कर दे, ठीक है, ये भाई वो कैब है, मैंने ट्रिक बनाई है, नहीं औरत की सुननी चाहिए भैया, उसकी हर बात माननी चाहिए, नहीं तो भैया ना तो खाना मिलेगा ना कुछ भी मिलेगा। आई बात समझ में, ज़िंदगी तहस नहस हो जाएगी भैया तुम्हारी। तो अबॉर्ट का मतलब होता है बंद कर देना, ठीक है। अब औरत की सुननी बंद कर दे, मतलब अबॉर्ट बंद कर देना। सिनोनिम इसका होता है एंड। एंड को भाई सबको ही पता है एंड तो। तो बारहवां देखो अबॉर्टिव। अबॉर्टिव का मतलब होता है निष्फल या असफल, ठीक है।
इसकी ट्रिक देखो, अब प्लस अबॉर्शन, देखो पहले बता रहा हूँ ये vocab है और यहाँ पे ना मतलब मैं ट्रिक कैसी भी हो सकती है यार, ठीक है, उसको है ना दिल पे मत लेना कि हाँ तूने ये कैसे बोल दिया, ठीक है। तो भाई इसको सुन लो, अब अबॉर्शन करवा ले, करवा ले तू असफल होगी, या फिर मतलब यार होता है ना कि कई बार वो मतलब इंजरी हो जाती है अंदर, मतलब कुछ भी यार, ठीक है, मैं इतना साइंस का वो पता नहीं है मेरे को, ठीक है, पर भाई हो जाता है तो मतलब वो खरा, बच्चा ख़राब हो जाता है, तो फिर अबॉर्शन करवाना पड़ता है, वो भाई मैं हो जाता है, मैंडेटरी हो जाता है वो, ठीक है भाई। पहले बोल रहा हूँ वो कैब है, कोई ये नहीं कहेगा कमेंट में तूने ये क्या बोल दिया वो क्या बोल दिया, आई बात समझ में। तो अब अबॉर्शन करवा ले तू असफल हो गई, तो अबॉर्टिव का मतलब क्या हो गया, निष्फल या असफल। सिनोनिम इसका अनसक्सेसफुल, अनसक्सेसफुल ये भाई सबको पता है, इसकी ट्रिक बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई। तेरहवां सुन लो, अब्रोगेट, एब्रोगेट, एब्रोगेट का मतलब होता है रद्द करना, इसकी ट्रिक सुन लो। अब पकड़ा, फिर हमने रो पकड़ा, फिर हमने गेट पकड़ा, अब रो गेट, इसकी ट्रिक हमने क्या बताई, क्या बनाई, अब रो गेट पीट पीट कर क्योंकि तूने, तू एग्जाम में रद्द हो गया है। अरे भैया तू तेरे अंदर नहीं था दम, अब तू रो ले गेट पीट पीट के, क्योंकि भाई SSC for Sandeep ने कहा था कि डेली पढ़ ले, डेली टारगेट की वीडियो देख ले, पर तूने नहीं देखी, अब तू रो गेट पीट पीट के। ये मैं ना एक साल बाद उनको कहूँगा जो डेली काम नहीं करते हैं, तो काम कर लिया करो। अब सिनोनिम देख लो इसका, रिपील या और इबोलिस, अब अबोलिस, सॉरी रिपील अबोलिस, इसके सिनोनिम होते हैं। अब्रोगेट का मतलब है रद्द करना। अब सिनोनिम देखो, रिपील, रिपील को कैसे याद करना है, ट्रिक क्या है, री प्लस अपील, ठीक है, री को पकड़ा, पील से हमने अपील बनाया। अब सुन लो, पाकिस्तान वालों ने विराट कोहली को दोबारा से आउट करने के, के लिए अपील की, लेकिन अंपायर ने उनकी अपील को रद्द कर दिया। रिपील का मतलब क्या होता है, रद्द करना, क्योंकि भाई विराट कोहली बाप है सबका, आई बात समझ में, उसके सामने कोई नहीं चलता। और जो जो विराट कोहली को सच में दिल से मानता है भाई, वीडियो लाइक जरूर करके जाना, क्योंकि मैंने इसका नाम लिया है भाई सबसे पहले। और भैया अबोलिस, अबोलिस का मैंने बता ही दिया था आपको कि भैया जिस भी वर्ड के बीच में बी ओ एल आई बोली आए उसका मतलब क्या होता है, रद्द करना या समाप्त करना, ये आप याद रखना इस चीज़ को। चौदहवा देखो, अब्रप्टली, अब्रप्टली का मतलब होता है अचानक या एकाएक, ठीक है। चौदहवा अपना वर्ड ये है अब्रप्टली, इसका मतलब होता है अचानक एकाएक। इस ट्रिक हम क्या बनाएंगे, अब प्लस रूप, ये मेरे किसी चाहने वाले ने मेरे से बात की तब उसने बताया था मेरे को कि अब प्लस रूप ऐसे बनाओ इसको। तो मेकअप, इसको हम कैसे याद करेंगे, मेकअप करने के बाद अब उसका रूप अचानक या एकाएक बदल गया। तो अब्रप्टली का मतलब क्या होता है, अचानक या एकाएक। धोखा तब लगा जब अगले दिन उसने मुंह धोया और उस सबने देखा कि ये तो ऐसी थी नहीं भैया, या ए-, ये ऐसा था ही नहीं, ठीक है, ये अकेला लड़की के लिए नहीं होता, ठीक है भाई। तो अब्रप्टली का मतलब क्या होता है, अचानक या एकाएक। सिनोनिम क्या होता है इसका, सडनली, सडनली, सडनली सबको पता ही है, पता ही है भाई। और हम अब्रप्टली को हम एक तरीके से और तरीके से याद कर सकते हैं। तुम किसी की मत मानो, तुम्हारे भाई की मानो। तो भाई ट्रिक हमने क्या बनाई, अब प्लस रप्ट, रप्ट का मतलब क्या लिखा हमने, रैप्टा।
अब सुन लो, अब ये वीडियो शेयर नहीं की ना तो मैं तेरे अचानक अब मतलब अब अचानक रैपटा मार दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को शेयर कर देना मेरे भाई। भाई बहुत सारे लोग हैं जो गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, भाई उनको सही डायरेक्शन दिखा दो यार, इस वीडियो को शेयर कर दो जितना हो सके, फेंक दो इधर उधर दाएं बाएं कहीं भी, ठीक है। ओके, सिनोनिम इसका सडनली हो ही गया। पंद्रहवा देखो, एब्सोल्युटली, बिल्कुल भाई ये तो सबको ही पता है, सिनोनिम डेफिनेटली, ठीक है। सोलहवा देखो, एब्जॉर्बिंग, एब्जॉर्बिंग का मतलब होता है दिल, दिलचस्प, ठीक है। इसकी ट्रिक सुन लो, अब प्लस सौरभ, हमने अब पकड़ा सौरभ पकड़ा, सौरभ से बनाया सौरभ। अब इसकी सुन लो, अब सौरभ और भी दिलचस्प हो चुका है, हो गया है, क्योंकि वो जीएसटी इंस्पेक्टर बन गया है। उसने भाई सौरभ ने मेहनत की, उसने SSC for Sandeep की वीडियो देखी एक साल तक, और फिर उसके बाद भाई वो जीएसटी में इंस्पेक्टर बन गया। उसने भाई SSC for Sandeep की मानी, तो अब वो दिलचस्प हो चुका है, क्योंकि है ना पहले उसके ऊपर उंगली उठाई जाती थी, अब तू ये नहीं कर सकता वो नहीं कर सकता, लेकिन एक का एक जब उसकी भाई आई ना ज्वाइनिंग, तो उसको मतलब वो दिलचस्प बन गया सबके लिए। सिनोनिम होता है एनग्रोसिंग। अब एनग्रोसिंग को कैसे याद करेंगे वो सुन लो। एन को पकड़ा, एन से बनाया हमने इन, इन का मतलब होता है में, ग्रोस मतलब को, ग्रोस को पकड़ा, ग्रोस से बनाया हमने ग्रास, ग्रास का मतलब होता है घास, ठीक है। अब इसको याद कैसे करेंगे, इस घास में ऐसा क्या मिला रखा है कि दिलचस्प खुशबू आ रही है। आई बात समझ में? तो एनग्रोसिंग को हम ऐसे याद करेंगे। सत्रहवां सुन लो, अब्यूज़, अब्यूज़ का मतलब होता है गाली, ठीक है। इसको कैसे याद करेंगे, तुम्हारे भाई ने इसकी बना ली ट्रिक्स याद, ट्रिक देखो, अब को पकड़ा, यूज़ को पकड़ा, यूज़ से बनाया हमने उसे, अब उसे, ट्रिक सुन लो, अब तू उसे गाली क्यों दे रहा है, उसने तो तुझे कुछ कहा भी नहीं, ठीक है, तो बेफाम में गाली क्यों दे रहा है यार, आई बात समझ में। तो अब्यूज़ का मतलब होता है गाली, इसका सिनोनिम क्या होता है, स्कोन, स्कोन और हार्म, ठीक है। तो अब स्कोन को कैसे याद करेंगे वो सुन लो। ट्रिक, एस सी को पकड़ा हमने, एस सी से क्या बनता है सुप्रीम कोर्ट, प्लस एन को पकड़ा पहले, एन से बना बनाया हमने ने, और और को पकड़ा, और से बनाया और, ठीक है। अब इसकी सुनो ट्रिक, अब मुझे सुप्रीम कोर्ट ने और गाली दे दी भाई, पहले मेरे को हाई कोर्ट, पहले मेरे पड़ोसी ने मेरे को गाली दी, फिर उसके बाद भाई हाई कोर्ट में गया मामला, उस उन्होंने गाली दी हाई कोर्ट वाले ने, फिर मैंने चलो अपील भी कर दी सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने भी गाली दे दी, तो अब सुप्रीम कोर्ट ने मेरे को गाली दी। तो स्कोन का मतलब होता है गाली देना, ठीक है। हार्म को आपको पता ही है। अठारहवां देखो, अबिस्मल, अबिस्मल का मतलब होता है बहुत बुरा या बेबुनियाद। इसकी ट्रिक सुन लो, ए बी वाई को पकड़ा, उससे बनाया हमने अबे, प्लस एस एम ए एल को पकड़ा, वहाँ से बनाया हमने स्मेल, और फिर हमने ट्रिक बना दी भैया, अबे वहाँ स्मेल आ रही है जो बहुत ख़राब और बेबुनियाद है। तो अबिस्मल का क्या मतलब होता है, बहुत ख़राब या बेबुनियाद, बॉटमलेस, ठीक है। इसका सिनोनिम भी होता है बॉटमलेस, ठीक है भाई। बॉटमलेस आपको पता ही है कि जिसका बॉटम ही ना हो, ठीक है, मतलब बेबुनियाद हो वो, इधर कभी इधर जाए कभी उधर जाए, ठीक है। जैसे लोग करते हैं cgl के अंदर, नहीं मैं तो इस टीचर से पढ़ूंगा उस टीचर से, अब भाई एक को पकड़ लेना, ठीक है, जो बता रहा है उसको पकड़ ले, फॉलो कर उसको, बॉटमलेस आदमी।
ओके भैया, उन्नीसवां देखो एसेसरीज। एसेसरीज का आपको पता ही है कि सहायक सामग्री। अब सिनोनिम देखो इसका, सिनोनिम इसका अटैचमेंट, भाई इसको याद भाई बचपन से सुनते आ रहे हैं तो इसकी कोई ट्रिक नहीं बनाई। अब आ जाओ बीसवा, बीस अक्लेम। अक्लेम का मतलब होता है प्रशंसा करना। इसकी ट्रिक सुन लो। अब एसी को पकड़ा, एसी से बनाया हमने एयर कंडीशनर। क्लेम को पकड़ा, क्लेम से मतलब क्लेम करना किसी भी चीज़ को, ठीक है, तो हमने दो पकड़े। अब बत-, अब सुनो इसकी ट्रिक है। उसने इतनी मेहनत की कि उसने एसी को क्लेम कर लिया, ठीक है। कोई मतलब जैसे कोई मेला वगैरह होगा, उसमें कोई मतलब चल रही होगी प्रतियोगिता वगैरह, ठीक है, उसमें एसी रख रखा होगा कि भाई तू ये काम कर दे तेरे को एसी मिल जाएगा। तो उसने इतनी मेहनत की उस प्रतियोगिता में कि उसने एसी को क्लेम कर लिया, तो उसके पापा ने उसकी प्रशंसा की, ठीक है। तो अक्लेम का मतलब क्या हो गया, प्रशंसा करना। सिनोनिम इसका क्या होता है, प्रेज, ठीक है। अब प्रेज को कैसे याद करेंगे वो सुन लो भाई, ट्रिक बताओ। ट्रिक्स ये है पी आर ए आई, इसको पकड़ा बना पराई, एस ई से। अब इसकी सुन लो, पराई स्त्री से उम, उम मत करना, नहीं तो कोई प्रशंसा नहीं करेगा, क्योंकि भाई अगर आप उम, उम करोगे तो कोई भी भैया प्रशंसा आपकी नहीं करेगा, ठीक है, तुम्हारी इज्जत उड़ जाएगी, धज्जियाँ उड़ जाएंगे भैया, ठीक है। अपनी से उम, उम करो, कोई दिक्कत नहीं है। इक्कीसवां देखो, अकाउंटेबल। अकाउंटेबल का मतलब होता है जवाबदेह। अब इसको कैसे याद करें भैया, तो अकाउंट को पकड़ा हमने, फिर एबल से बनाया, फिर टे-, हमने टेबल को पकड़ा, ठीक है। इसकी ट्रिक देखो अब आप, सारे अकाउंट टेबल पर रखे हुए हैं, अगर ये खो गए तो इसके जवाबदेह तुम होगे। तो अकाउंटेबल का मतलब होता है जवाबदेह, या जो जवाब जिससे भाई हम जवाब लेना चाहते हैं, ठीक है, वो जवाबदेह हो, मतलब वो जिम्मेवार हो, मतलब कुछ भी, ठीक है। इसके सिनोनिम सुन लो, आंसरेबल, ठीक है, ये भाई आंसरेबल आसान सा ही है, आंसरेबल मतलब जवाब, जवाबदेह कुछ भी, ठीक है। बाईसवां देखो, अकोट्रीमेंट्स। अकोट्रीमेंट्स का मतलब होता है उपकरण। अब इसको कैसे याद करें भैया, तो हमने इसको तोड़ दिया ढंग से, सी ओ यू टी आर, इससे बनाया हमने कोर्ट जो इसके बीच में लिखा है, प्लस एम ई में, ठीक है। अब इसकी ट्रिक सुन लो, कोर्ट में पपला गुज्जर को छुड़ाने के लिए बदमाश उपकरण मतलब हथियार लेकर आए, ठीक है। अकोट्रीमेंट्स का मतलब हथियार नहीं होता, तो मतलब आपको मैंने समझाने के लिए कि उपकरण, अ, मतलब इस लैंग्वेज में, इस ट्रिक में उपकरण को हथियार कहा गया है, लेकिन अकोट्रीमेंट्स का मतलब होता है उपकरण। तो भैया कोर्ट में पपला गुज्जर जो हमारे हैं भैया, ठीक है, हमारे तो नहीं है भैया, क्योंकि ऐसा काम करता है वो हमारे भैया हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम बहुत अच्छे और अच्छा काम करते हैं भैया। तो कोर्ट में जब पपला गुज्जर को पेशी हो रही थी, एक बदमाश था, उसको छुड़ाने के लिए उपकरण लेकर आए, तो अकोट्रीमेंट्स का मतलब होता है उपकरण। और भैया इसके सिनोनिम सुन लो, इक्विपमेंट्स। इक्विपमेंट्स की मैंने बनाई नहीं, आपको पता ही है इक्विपमेंट्स का मतलब क्या होता है। अच्छा, तेईस, तेईस अक्यूर, अब, अब अक्यूर बोल दो, अक्रूई बोल दो, कुछ ही बोल दो, लेकिन वो क्या है, मैं एक बात याद रखना, जो जैसा लिख रखा है ना वैसे ही पढ़ना, उसकी आप प्रोनाउंसिएशन पर मत जाना, नहीं तो स्पेलिंग में गलत कर दोगे आप, स्पेलिंग आती है उसमें, ठीक है।
मैं पढ़ता हूँ उसको एक्रूई, ठीक है। एक्रूई का मतलब होता है इकट्ठा करना। अब इसकी ट्रिक सुन लो। एसी को उठाया, एसी से बनाया हमने एयर कंडीशनर, आर यू ई रुई, इस आर यू इसको उठाया और फिर हमने बनाए रुई। अब इसकी ट्रिक सुन लो, एसी में रुई इकट्ठी हो गई है, ठीक है, स्टोर रूम में पड़ी होगी कोई एसी, ख़राब एसी, ठीक है, चूहों ने ला ला के उसके अंदर रुई घुस दी, ठीक है, तो एसी में रुई इकट्ठी हो गई है। एक्रूई का मतलब होता है इकट्ठा करना। अब इसका सिनोनिम होता है अकुमुलेट या कलेक्ट। कलेक्ट तो आपको पता ही, इकट्ठा करना। अब अकुमुलेट को कैसे याद किया जाए वो सुन लो आप। अकुमुलेट की हमने ट्रिक बनाई, C double C U double M U, मतलब double C U M U कुछ भी लगा लो, इसको निकालो, इससे बना कुम्मू, एल ए टी ई, लेट से बनाया हमने लोटे, ठीक है। हमारे पड़ोस में एक लड़की है कुम्मू, ठीक है, कुमकुम नाम उसको, उसको कुम्मू बोलते हैं। तो कुम्मू ने लोटे में पानी को इकट्ठा किया, आई बात समझ में। तो अकुमुलेट का मतलब क्या होता है, इकट्ठा करना, आई बात समझ में। चौबीसवां देखो, एक्यूरेट शुद्ध, ये तो सबको ही पता होगा एक्यूरेट शुद्ध, ठीक है। इसका सिनोनिम होता है प्रीसाइज, करेक्ट, एग्जैक्ट। अब प्रीसाइज थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, तो इसको हम कैसे याद करें भाई, सिनोनिम प्रीसाइज, इसको कैसे याद करेंगे भाई, ट्रिक सुन लो। E C I S E last के पकड़ लिया हमने, उससे बना दिया हमने एक्साइज। अब देखो ध्यान से, एक्साइज शुद्ध है भैया, जिसके लिए हम मेहनत कर रहे हैं ना, मतलब प्रीसाइज का मतलब होता है शुद्ध, एक्साइज शुद्ध है, उसके अंदर कोई भी करप्शन नहीं है, आप ये मान के चलो। लेकिन हमें पता है भैया क्या है क्या नहीं है, पर आप ये मान के चलो, झूठा ही मान के चलो, एक्साइज तो है ना शुद्ध है, पर बहुत है उसके अंदर, बहुत ज़्यादा है उसके, मतलब <clears throat> नहीं बता सकता भैया मैं, अंदर का पता है हमें, पर नहीं भैया, सॉरी भैया सॉरी, हमसे मुंह से निकल गई। एक्साइज शुद्ध है, प्रीसाइज का मतलब क्या होता है, शुद्ध। पच्चीसवा एक्यूरेटली, एक्यूरेटली का मतलब होता है शुद्धता से, ठीक है, ये सबको पता है भाई, इसका मैंने ट्रिक नहीं बनाई। सिनोनिम करेक्टली, करेक्टली भी सबको पता है, शुद्धता से, ठीक से। छब्बीसवा देखो, अक्यूज्ड, अक्यूज्ड का मतलब होता है आरोपी, जिसने भाई कांड कर्म कांड कर रखे हों, या फिर अभियुक्त, आरोपी को अभियुक्त भी बोलते हैं। इसकी ट्रिक सुन लो, एसी से बनाया हमने असिस्टेंट कमांडेंट, प्लस यूज से बनाया हमने यूज। अब सुन लो ध्यान से, असिस्टेंट कमांडेंट क्या होता है, पैरा फोर्सेज के अंदर थ्री स्टार की रैंक होती है, आई बात समझ में। तो असिस्टेंट कमांडेंट ने पाकिस्तान के हथियार यूज़ किए, इसलिए उसे आरोपी घोषित किया गया। आई बात समझ में, मतलब उसने दूसरे के हथियार यूज़ किए, क्या पता पाकिस्तान चाइना से कैसे हथियार लेके आ रहा है, वो चले ना चले, आई बात समझ में। मान लो उसने चलाया होगा, वो कहीं और पहुंच गया होगा, उसने किसी अपने को मार दिया होगा, तो उसको आरोपी घोषित कर दिया गया। तो अक्यूज्ड का मतलब होता है आरोपी। सिनोनिम सुन लो इसके, इंडिकेटेड, ठीक है। अब इंडिकेटेड को कैसे याद करें, तो इसकी ट्रिक सुन लो। इंडिक्ट का मतलब होता है, मतलब मैंने हमने बनाया इंडिकेशन, इंडिकेशन मतलब इशारा करना। अब सुन लो, उसने मेरी तरफ देख कर कहा कि ये ही आरोपी है, मतलब उसने मेरी तरफ इशारा किया कि यही आरोपी आरोपी है, पर उसने कह तो दिया, लेकिन उसके बाद भैया हमने उसकी तोड़ दी ढंग से।
<laughs> इंडिकेटेड का मतलब, इंडिक्टेड का मतलब होता है आरोपी, ठीक है। तो भैया अगला देखते हैं हम अचीव। अचीव का मतलब पाना, ये आपको सभी को पता है, ठीक है। सिनोनिम, ये पाना वो नहीं है, पाना नट बोल्ट नहीं भैया, अचीव का मतलब पाना, मतलब किसी चीज़ को पा लिया। आई बात समझ में? हमने तुमको पा <clears throat> सिनोनिम सुन लो अब, अकॉम्प्लिश या सक्सीड। भैया मैंने इसकी भाई ई की जगह ना यू कर लेना आप, ठीक है यार, ये मैंने गलत लिख दिया यहाँ पे, इसकी मतलब स्पेलिंग थोड़ी करेक्ट कर लेना बुक में से देख के, अकॉम्प्लिश और सक्सीड, ठीक है। अकॉम्प्लिश का मतलब अब सुन लो, अकॉम्प्लिश को कैसे याद करें, ठीक है। इसकी ट्रिक बनाई हमने, सी ओ एम को उठाया, उससे बनाया हमने com, P L I S H, P L I S H से बनाया हमने पॉलिश। अब सुनो इसको कैसे याद कर रहे हैं। संस्कारों को पाने के लिए हम अपनी कोम को पॉलिश करते हैं, कोम पॉलिश, अकॉम्प्लिश, ठीक है। तो संस्कारों को पाने के लिए, तो अकॉम्प्लिश का मतलब क्या होता है, पाना। ओके, अगला सुन लो अट्ठाईस, एक्नॉलेजमेंट, स्वीकृति या अभी, अभी स्वीकृति या फिर स्वीकार। मतलब ठीक है कि भाई मैंने मतलब एक्नॉलेज कर दिया तेरे को, मतलब मैं स्वीकृति दे दी तेरे को, हाँ चल तू ये काम कर ले, ठीक है। तो ये भाई सबको पता है एक्नॉलेजमेंट का क्या मतलब होता है। सिनोनिम सुन लो, कन्फर्मेशन। कन्फर्मेशन में सबको पता है कि मैंने मैंने कन्फर्म कर दिया अपनी तरफ से, अब तू अपना खुद देख। आई बात समझ। अब उनतीस देखो, एक्वेंट। एक्वेंट का मतलब होता है परिचय कराना। इसकी ट्रिक सुन लो अब। एसी को पकड़ा, एयर कंडीशनर, क्यू यू को पकड़ा, उसका बनाया हमने का, ए I N T इसको पकड़ा, इसका बनाया हमने आंटी। अब इसको सुन लो, एयर कंडीशनर का आंटी ने परिचय कराया, क्योंकि भैया आंटी थी बहुत बड़बोली, हमारे हस्बैंड ने हमें ये एयर कंडीशनर ला के दिया, आओ देखो इधर से, इधर से आओ, ये कैसा है, ये है वो है फलाने को। होता है ना कई बार कि कोई आदमी मतलब बड़ाई का भूखा होता है, तो मतलब ऐसे, तो एयर कंडीशनर का आंटी ने परिचय कराया कि भाई मेरे पास मतलब एसी है वगैरह, ठीक है। तो एक्वेंट का मतलब होता है परिचय कराना। अब इसका सिनोनिम सुन लो, इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस और फैमिलराइज, ठीक है, ये भाई सबको पता होगा, इसके मैंने बनाया नहीं। तीसवा सुन लो लास्ट, एक्विसेंट, ठीक है भैया, इसका मतलब होता है बात मानने वाला। इसकी ट्रिक सुन लो, ये इसको हमने तोड़ा, एसी में एसी का बनाया हमने एयर कंडीशनर, क्या हुआ का भाई का, और S C E N T, S C E N T scent का बनाया हमने सेंट मतलब परफ्यूम। अब इसको कैसे याद करें, एयर कंडीशनर का परफ्यूम काले रंग का लेंगे, ये उसने मेरी बात मान ली। तो एक्विसेंट का मतलब होता है बात मानने वाला, क्योंकि है ना, तो पता है कई बार क्या होता है कि कोई मतलब स्मेल आ रही हो, कुछ भी आ रही हो, तो एयर कंडीशनर के सामने हमने एयर वो परफ्यूम रख दिया या फिर कुछ भी रख दिया, सेंट वगैरह रख दिया, ताकि हवा थोड़ी शुद्ध आए, मतलब थोड़ी खुशबूदार आए, समझ रहे हो। तो उसने, हम एसी का सेंट लेंगे, उसने मेरी बात मान ली, तो एक्विसेंट का मतलब क्या होता है, बात मानने वाला। अब इसका सिनोनिम सुन लो क्या होगा, इसका सिनोनिम होता है ट्रैक्टेबल।
अब भैया ट्रैक्टेबल को कैसे याद करें, तो इसकी हमने ट्रिक बनाई, ट्रैक्ट का बनाया हमने ट्रैक्टर, ठीक है। तो भैया ट्रैक्टर पर बैठकर उसने मेरी बात मान ली, आई बात समझ में। तो ट्रैक्टेबल का मतलब क्या होता है, बात मानने वाला। तो भैया मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। Thanks for watching, please share if you can. अगर तुम्हारे अंगूठे में जान, हाथ में जान, दिल में दर्द, अरे भैया दिल में इज्जत है मेरे लिए भाई, प्लीज़ शेयर कर दो यार, बहुत मेहनत लगी है। और बाकी भैया डेली आया करेगी वो कैब, कोई टेंशन नहीं है। और भाई thank you, have a nice day.